सिम्संस दोस्तो ये नाम आपने कही ना कही तो सुना होगा ये अमेरिका का एक कार्टून शो है जो 1989 में सुरू हुआ था दोस्तो ये कोई नॉर्मल कार्टून नहीं है इस कार्टून में जो भी दिखाया जाता है कुछ सालों बाद वो एकदम सच हो जाता है और दोस्तो अभी present time में 35 वा season चल रहा है और ये future में होने वाली घटनाओं को पहले ही दिखा देता है example के तोर पर 1993 में season 4 episode 21 में दिखाया गया था कि एक virus आएगा जो पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले लेगा और आज 2023 में हम अपनी घड़ी से call लगा सकते हैं number 3 son 2000 season 11 episode 17 में दिखाया गया था कि डोनाल टरंप अमेरिका का प्रेजिडेंट बनेगा वो भी अपने पैसों के बदोलत और हुआ तो हुआ पर जिस तरीके से show में टरंप ने हाथ हिलाया है ठीक वेसे ही उसी पोजिशन में डोनाल टरंप ने भी हाथ हिलाया है number 4 2006 season 17 episode number 10 में दिखाया गया था कि दो लोग संवरीम से पानी के अंदर जाते हैं और ओप सीजन के वज़े से वो वही खत्म हो जाते हैं और 2023 में ओसें गेट टाइटन पानी के अंदर गया था और वो भी खत्म हो गया दोस्तो अगर मैं इसकी एक एक थियोरी भी बताने लगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी लेकिन इसके सच खत्म नहीं होगे क्योंकि कुछ टाइम बाद इसका एक नया सीजन लोज हो जाता है जो फ्यूचर को दरसाता है दोस्तो अभी तक इस सो की 43 थियोरी सर्थ हो चुकी है जिसमें से कुछ लोगों का कहना है कि इसमें से 13 थियोरी तो इतिफाक है लेकिन 13 थियोरी तो ठीक है पर बाकी 30 बची उनका क्या दोस्तो सिम्सेंस के एक एपिसोड में एलोन मस्क के साइबर ट्रक को भी दिखाया जाता है और ये भी दिखाया जाता है कि एलोन मस्क के आविसकार एक और से हमारी मदद कर रहे हैं और दूसरी और से हमारे लिए खत्रा भी बट रहे हैं और इसका सिकार सबसे पहले अलोन वस्क खुड हो सकते हैं अब दोस्तों मैं आपको इसके एक ऐसे एपिसोड के बारे में बताने वाला हूँ जिसने इंडिया के फ्यूचर को दिखाया है जिसको देखकर मैं भी हरान हूँ 2012 में सीजन 11 एपिसोड 17 में दिखाया गया है ये इंडिया पाकिस्तान के उपर न्यूकिलियर बॉम छोड़ देगा विशे दोस्तों इन सब के उपर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बोक्स में जरूर बताएं